दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले मैं भारत को भारती अताकी माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगा हूँ आज में आपको ऐसी कुछ माहिती देता हूँ जो ऐसी ही अध्वुत आउशदियां है और अपने स्वैंपाक धर के बिल्कुल नज्दीत में उपलब्द है उनमें से एक आउशद है उसका नाम है तुल्सी तुल्सी हम सबके घर में हैं ऐसा कोई घर शायद नहीं मिले जहां तुल्सी ना हो तुल्सी दो प्रकार की होती है एक तुल्सी ऐसी है जिसको हम लोग कहते है राम तुल्सी और एक है जिसको हम कहते है श्याम तुल्सी राम तुल्सी का ऐसा होता है कि उसका रंग हलका हरा होता है light green और जो श्याम तुलसी है उसका रंग बहुत जहरा हरा होता है dark green कभी-कभी वो दिखने में ताली भी दिखाई देखी इसलिए उसको श्याम तुलसी कहते हैं तो ये जो श्याम तुलसी है इसी के औशदिय गौन है राम तुलसी में ज्यादा ओशदिय गौन नहीं तो घर में लगानी हैं आपको तो हमेशा सोच विचार कर श्याम तुलसी ही लगाईए तुलसी की विशेष्टा ये है कि ये कभी भी लगाई जा सकते साल के किसी भी महिने में आप इसका रूपन कर सकते हैं और दूसरी विशेष्टा ये है कि ये सभी समय मिलती है कोई भी समय में आपको ये मिलती है तो आप गंले में लगा सकते हैं घर में लगा सकते हैं अब ये जो श्याम तुलसी है इसके क्या-क्या उपयोग आप कर सकते हैं इसका सबसे बड़ा उपयोग है किसी भी तरह के बुखार को समाप्त करने जो है, फीवर, किसी भी तरह का फीवर आपको है वाइरल फीवर है, वेक्टिरियल फीवर है या टाइफाइट का बुखार आगया आपको या सरदी जुकाम के कारण कोई बुखार आ गया या करीबार ऐसा होता है कि शरीर से बहुत जादा श्रम किया बहुत काम किया तो भी बुखार आ सकता है तो किसी भी तरह के बुखार को तोड़ने में श्याम तुलसी का बहुत बड़ा योगदान है इतना बड़ा योगदान है जो शायद किसी दूसरी चीज का नहीं तो आप इसको हमेशा घर में रखें और किसी भी तरह का बुखार आए तो इसका भरबूर उपयोग करें इसका उपयोग करमे का तरीका बहुत सरल है पंद्रवीस पकते इसके तोड़िये श्याम तिलसी के चट्मी बना के उसका रसले काल लीजे इस रस को गरम कर दीजे इसमें थोड़ा गुड मिला दीजे और अगर आप शहद खा सकते हैं मद खा सकते हैं तो थोड़ा सा मद मिला दीजे और इस रस को मद के साथ मिला कर नही काम करती है, वही काम ये तुल्सी करती है बहुत अधूद तुल्सी का सबसे बड़ा उप्यूग है किसी भी तरह के बुखार को तोडने में अगर 104 डिगरी, 105 डिगरी बुखार आ गया है, तो तुल्सी का काढ़ा बना के दीजिए उखार तुरंत 105-102-101 के आजाए कारा कैसे बनाना है तुलसी के पत्ते 15-20 तोड़कर पानी में डाल दीजे आधा कब पानी में खूँ उबालिये इस पानी को इतना उबालिये कि ये आधा रह जाए फिर इस पानी में थोड़ा गुड मिला दीजे और गुड मिलाकर पीने लायक जितना गरम है उतना इसको बना के पी लिजे तो ये काहा है तुलसी का इस काढ़े से कितना भी खराब से खराब बुखार है तुरंत नीचे आता बहुत ताकत है तुलसी में बुखार तोड़ने के इसी तुलसी का बहुत ज्यादा सदुपयोग सभी माताएं कर सकती है मासित पाड़ी से जुड़े हुए एक बहुत खराब रोग में इस तुलसी का बहुत अच्छा उपयोग होता है सफेद पानी आना पांडरे पानी की शिकायद जिसको हम सब लोग आजकल बहुत परिशान है काफी माताओं को ये तकलीफ आजकल हो रही है तो पांडरे पानी जाने की शिकायद जिनको है अंग्रेजी में जिसको लिकोरिया कहते है इसकी सबसे अच्छी आउशद है यही तुलसी, श्याम तुलसी, इस श्याम तुलसी का भरबूर उप्योग करी है, आपको इस बीमारी से बिल्कुल आसानी से निजात बिल जाए इसको लेना कैसे है, तरीका मैंने बताया है कि इसका काहा बना के ले सकते हैं, नहीं तो चट् तुलसी के रस के साथ थड़ी शक्तर जरूर खानी चाहिए, तो जिन्दगी भर के लिए आपको यह बीमारी खतम हो जाए, दुबारा कभी नहीं आए तुलसी का दूसरा सबसे बड़ा उप्योग, इसी तुलसी का एक तीसरा उप्योग भी है, बुजुर्गों को जो अध आजाता है, होती है तो एक दो बूद होती है, आगे नहीं होती, ऐसे सभी भुजुर्ग नागरिकों के लिए वरद्धों के लिए भी इस तुलसी का अधूत उप्योग है, तरीता मैंने बता दिया, एक ही है, या तो कारे के रूप में, नहीं तो उसका रस, और ये तुलस बहुत जादा डेंडरफ है, बहुत परिशान है, खोड़ा केते हैं, कोड़ा, ये बहुत हो गया, डेंडरफ हो गया, घुजली बहुत आरही है, तो यही श्याम तुलसी का रस निकालिये, चट्मी बना कर और ये बाल में लगा लिए, एक तास के बाद बाल को दो दीजे, सब कोंड़ा निकाल दे, बेंद्रफ आपका इंतना ठीक कर दे दे और इस तुल्सी का एक अच्छा उप्योग है कभी माताओं को मासिक पाड़ी के समय बहुत जास्ती रख्त जाने की शिकायत है आपको तीम दिन रखत जाना चाहिए लेकिन पांच दिन जा रहा है, साथ दिन जा रहा है, कभी कभी दस दिन जा रहा है तो यही तुल्सी का रस पी लिजे, रख्त को तुरंट बंद करते हैं बहुत अधुत है, इस एक तुल्सी का मैंने देखा है अपने शरीर की कम से कम 25 से 30 मीमारियों में इसका प्रयोंग हम कर सकते हैं बच्चों के लिए इसका बहुत अच्छा उप्योग है करीबार ऐसा होता है कि बच्चों के शरीर में पेट में कीड़े हो जाते हैं जन्तु हो जाते हैं और उस जन्तु के कारण वो बहुत परेशान जाती है। अक्सर ऐसी परेशानी उनको आती है कि आप तो बहुत अच्छा खाना खिलाते हैं। लेकिन वो सब खाना उनके जन्तु खा जाते हैं। शरीर को नहीं लगता। अगर ऐसी जरादिस अंभावना लगे कि बच्चों को शरीर में जन्तु है तो यही तुलसी का रस और उस काड़े से जन्तु सब निकल जाते हैं। इस तुलसी का बहुत बहुत अच्छा उपयोग कई कई बीमारियों में आप कर सकते हैं। और एक आखरी बीमारी शरीर को कहीं पर कोई घाव हो गया ब्रण जिसको पहते। और इतना ढ़ैंकर घाव हो गया कि बच्चा नहीं उसमें से लसी भी निकलती है उसमें से रक्त भी निकलता है घाव बच्च नहीं है। तो खराब से खराब धाव बढ़ जाता है। तो ये तुलिसी अपने घर में जरूर रखे, कम से कम स्वेंपाक घर के नज़्दीत रखे, गंबले में लगा कर रखे, और घर में थोड़ा बड़ा बगीचा है, तो जादा बड़े इलाजिये में लगा कर रखे,